ग्रीम गल स्टार आयुश्मान खुराना की जिन्दगी का वो काला सच जिससे आज तक कोई वाकिप नहीं था उसे आयुश्मान ने खुद शेयर किया है आयुश्मान ने बताया कि कैसे फिल्मों में काम देने के नाम पर उनकी पैंट खोल कर प्राइबेट पार्ट देखने की डिमांड की गई थी आकर ऐसा क्या हुआ था उस दिन नमस्कार आप देख रहे हैं बॉलिबूट पिचरचा और महुश्यशांग खांज सिंग और कपूर को हरा कर आयुश्मान खुराना ने सरफ साथ साल के छोटे से करियर में नमबर वन की पोजिशन हासिल कर ली अच्छी फिल्म चुनने की शमता और शांदार एक्टिंग ने उन्हें बॉलिबूट का सबसे बड़ा सुपरस्टार बना दिया ना कोई फिल्मे बैक्ग्राउंड और ना ही पैसा फिर भी आयुश्मान ने वो कारनामा कर दिखाया जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता लेकिन आयुश्मान की जिंदगी में एक वो दौर भी आया जिसने उन्हें बुरी तरह से तोड़ दिया विकी डोनर से पहले आयुश्मान उन दिनों फिल्म के लिए आडिशन देने जाया करते थे एक दिन उन्हें एक फिल्म में साइड रोल के लिए कॉल आया आयुश्मान आडिशन देने कास्टिंग डारेक्टर के पास पहुँच गए आईश्मान को लगा कि उन्हें रोल मिल जाएगा कास्टिंग डिरेक्टर ने आईश्मान से कहा कि आप इस रोल के लिए पूरी तरह से फिट हैं लेकिन आपको इसके लिए एक काम करना होगा आईश्मान ने पूछा कैसा काम कास्टिंग डिरेक्टर ने कहा कि आपको अभी यहां अपनी पैंट खोल कर प्राइवेट पार्ट दिखाना होगा आईशमान को लगा कि शायद उनके साथ मजाख हो रहा है आईशमान ने कहा क्या बात कर रहे हो यार तुम सही में सीरियस हो क्या सच में ऐसा करना होगा कास्टिंग डिरेक्टर ने कहा कि अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो ये रोल आप के लिए नहीं है आईशमान ने मना कर दिया और इसके बाद उन्हें फिल्म से भार कर दिया गया इस बात ने आईशमान को बुरी तरह से तोड़ दिया लेकिन कभी हार न मानने वालों की ही जीत होती है आईशमान इसी रास्ते पर चले और साल 2012 में उन्हें विकी डोनर मिली इस फिल्म ने वॉक्स हॉपिस पर रिकॉर्ड तोड़ दिया पहली ही फिल्म से आईशमान ने इस साबित कर दिया कि आप वो बॉलिवूट के सूर्माओं को मात देने वाले है तब से अब तक आईशमान सरफ हिट फिल्म में दिये जा रहे है आपको कैसी लगी आईशमान की ये स्टोरी हमें कमेंट में बताइए टलिविजन और बॉलिवूट से जोड़ी खबरों के लिए हमारे चलो को सबस्क्राइब कीज़